भगवान श्री राम से क्या संबंध है तुलसी के पौधे का? अयोध्या में श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। इस मौके पर लाखों की तादाद में श्रद्धालुओं के पहुंचने की उम्मीद है। उन्हें प्रसाद में पैकेट दिए जाएंगे। प्रसाद में होगी तुलसी भी। कहां से आएंगे तुलसी के इतने पौधे? कौन कर रहा है इंतजाम? साथ ही जानें क्या है तुलसी की कथा। वी एन दास का आलेख। रामानंदी परंपरा में अयोध्या के करीब पाँच हजार मंदिरों में ठाकुर जी को लगने वाले भोग और प्रसाद में एक सामग्री सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है और वो है तुलसी दल, मतलब तुलसी के पौधे की चंद पत्तियां। धार्मिक पूजा और अनुष्ठान में भगवान विष्णु के अवतार प्रभु राम तब तक भोग ग्रहण नहीं करते जब तक उसमें तुलसी दल न मौजूद हो। आखिर भगवान श्री राम का तुलसी से क्या रिश्ता है? इसके पीछे एक पौराणिक कथा प्रचलित है। क्या है ये कथा? इसके बारे में संक्षिप्त जानकारी ही भगवान विष्णु और तुलसी के बीच के प्रगाढ़ रिश्ते को बयां करती है। राक्षस परिवार में एक कन्या ने जन्म लिया, नाम था वृंदा, जो बचपन से ही धार्मिक विचारधारा की रही और भगवान विष्णु की भक्त बनकर उनकी पूजा करती रही। जवान होते ही उसकी शादी राक्षस परिवार में दानवराज जलंधर से कर दी गई। वो पतिव्रता थी और अपने पति के जीवन के लिए भगवान से प्रार्थना करती रहती। हालांकि दानवराज जलंधर बहुत ही क्रूर प्रवृत्ति का था और देवताओं को सताने में पीछे नहीं रहता। एक बार तो उसने सीधे देवताओं से युद्ध शुरू कर दिया। उस समय उसकी पतिव्रता पत्नी वृंदा उसकी रक्षा के लिए घर पर पूजा कर रही थी। इस बीच जलंधर को हराना देवताओं के लिए तब तक कठिन था जब तक वृंदा पूजा कर रही थी। देवतागण भगवान विष्णु के पास विनती करने लगे कि वे वृंदा की पूजा भंग करने के लिए कोई उपाय करें। भगवान बोले, वृंदा मेरी परम भक्त है, मैं उसके साथ छल नहीं कर सकता। लेकिन देवताओं के दबाव ने उन्हें मजबूर कर दिया। आखिर में वे जलंधर का रूप धारण कर उसके घर पहुंचे तो पतिव्रता ने उन्हें अपना पति समझकर पूजा बंद कर दी और उनके पैर छूने पहुंच गई। इस बीच देवताओं ने दानवराज जलंधर का वध कर दिया। उसके बाद वृंदा के सामने भगवान विष्णु असली रूप में आ गए। तब नाराज होकर वृंदा ने कहा, भगवान, आपने मेरे साथ छलकर मेरा पतिव्रत भंग किया है। मैं आपको शाप देती हूँ, आप पत्थर के बन जाएं। शाप देते ही भगवान विष्णु पत्थर में तब्दील हो गए। उसी पत्थर को शालिग्राम कहते हैं। कथा के मुताबिक उसके बाद देवताओं में हाहाकार मच गया। माता लक्ष्मी दौड़ वृंदा के पास आई और अपने पति के लिए शाप मुक्ति के लिए अनुनय विनय करने लगी। वृंदा ने उन्हें शाप मुक्त कर दिया। उसके बाद उनकी बनी शिला के पास अपने पति के शव के साथ सती हो गईं। उनकी राख पर एक पौधा उगा जिसे तुलसी कहा गया। कहते हैं भगवान विष्णु ने उन्हें हर समय अपने साथ रखने का वचन दिया। साथ ही ये भी कहा कि उनको चढ़ने वाले भोग में जब तक तुलसी नहीं रहेगी वे भोग ग्रहण नहीं करेंगे। तभी से भगवान विष्णु और उनके अवतार स्वरूप प्रभु श्री राम के भोग में तुलसी दल को रखना अनिवार्य हो गया। अब इसकी उपयोगिता अयोध्या में बने प्रभु राम के भव्य मंदिर में देखते हैं।
अयोध्या में प्रभु राम लला का भव्य मंदिर का ग्राउंड फ्लोर तैयार हो गया है और 22 जनवरी 2024 को इसके गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पीएम नरेंद्र मोदी मुख्य यजमान के रूप में मौजूद रहेंगे। तेईस जनवरी से जब भगवान के दर्शन आम श्रद्धालुओं के लिए खुलेंगे तो उनके प्रसाद के पैकेट भी लाखों की संख्या में तैयार होंगे। जाहिर है कि बड़ी मात्रा में तुलसी के पौधे की भी जरूरत पड़ेगी तुलसी दल के लिए। इतनी बड़ी मात्रा में तुलसी की व्यवस्था श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट कैसे कर रहा है, इसकी जानकारी देते हैं मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टी कामेश्वर चौपाल। कामेश्वर चौपाल बताते हैं, मंदिर में रामलला के दर्शन करवाने का कार्यक्रम मंदिर ट्रस्ट ने बनाया है, जिसमें देश के 45 प्रांतों से अलग अलग तिथियों पर 25-25 हजार राम भक्तों को दर्शन करवाने की व्यवस्था खुद राम मंदिर ट्रस्ट ही करेगा। अयोध्या पहुंचने पर उनके रहने खाने आदि की मुफ्त व्यवस्था रहेगी। मंदिर ट्रस्ट उनके लिए डेढ़ लाख पैकेट रोजाना प्रसाद की व्यवस्था कर रहा है। हर पैकेट में तुलसी दल रखा रहेगा। इतनी बड़ी मात्रा में तुलसी के पौधों की व्यवस्था बिहार के आरा के संदेश प्रखंड से की जा रही है। चौपाल बताते हैं कि संदेश प्रखंड के गांवों की जमीन कर्नाटक के लोगों ने ले रखी है, जो व्यावसायिक तौर पर तुलसी की खेती करते हैं। फिलहाल 45 दिनों तक चलने वाले रामलला दर्शन कार्यक्रम के लिए वहां के किसानों से पांच ट्रक तुलसी के पौधे खरीदने का एग्रीमेंट हुआ है। चौपाल आगे की योजना का भी खुलासा करते हैं। वे कहते हैं, राम मंदिर में दर्शनार्थियों की भीड़ अब बढ़ती ही जाएगी। ऐसे में तुलसी की आपूर्ति का सिलसिला बंद होने वाला नहीं है। धार्मिक ही नहीं, तुलसी के चिकित्सीय गुण भी व्यापक हैं। आयुर्वेद के विशेषज्ञ तुलसी पौध के चिकित्सीय महत्व के बारे में बताते हैं। तुलसी अमृत की तरह उपयोगी है। इसके पत्ते के सेवन से कफ वात के दोष दूर होते हैं। पाचन शक्ति और भूख बढ़ाने के साथ रक्त शुद्धिकरण में भी ये बेहतरीन काम करती है। बुखार, दिल से जुड़ी बीमारियों, पेट दर्द, मलेरिया और बैक्टीरियल रोगों में भी ये लाभकारी साबित होती है।
अयोध्या पर संघ को क्यों याद आते रहे सरदार? सरदार पटेल ने सोमनाथ मंदिर को फिर से बनाने का ऐलान पहले किया और बाद में गांधी के पास उसकी मंजूरी के लिए गए। महात्मा इससे खुश नहीं थे, लेकिन बात और ना बढ़े इसीलिए उन्होंने इस पर हामी भर दी। नीलांजन मुखोपाध्याय। राम जन्मभूमि आंदोलन उन्नीस सौ चौरासी से शुरू हुआ। तब से ही संघ परिवार बार बार गुजरात के सोमनाथ मंदिर का हवाला देता रहा है। वे कहता रहा कि उस मंदिर को इतिहास में कई बार गिराया गया और तब की सरकार ने उसे दोबारा बनाने की इजाजत दी। इसलिए कई दशकों बाद अयोध्या में बाबरी मस्जिद की जगह पर राम मंदिर बनाने में बाधा डालने की कोई तुक नहीं बनती।
संघ परिवार का ये दावा भी रहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की वजह से ही सोमनाथ मंदिर दोबारा बन सका। ये कहानी इस तरह पेश की जाती रही मानो पटेल हिंदू हितों के पैरोकार थे। इसमें जवाहरलाल नेहरू को हिंदू विरोधी और मुस्लिम समर्थक दिखाया जाता रहा। ये भी कहा गया कि पटेल और फिर उनके निधन के बाद के एम मुंशी ने ज़ोर नहीं लगाया होता तो सोमनाथ मंदिर आधा गिरा हुआ ही रह गया होता। मुंशी गुजरात से कांग्रेस नेता और संविधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्य थे। इस सिलसिले में महात्मा गांधी का भी ज़िक्र किया जाता है। कहा जाता है कि।
राम मंदिर में क्यों स्थापित हो रहे रामलला के दो विग्रह? अयोध्या के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियाँ जोरों पर हैं। मंदिर में दो दो रामलला होंगे। नई भव्य मूर्ति के साथ साथ उन्नीस में प्रकट हुए भगवान भी होंगे विराजमान। किस तरह प्रकट हुए थे रामलला? कितनी लंबी लड़ाई लड़ी? वीएन दास की रिपोर्ट। 23 दिसंबर उन्नीस को भोर में ही अयोध्या के मठ मंदिरों और करीबी देहाती इलाकों तक ये खबर आग की तरह फैल चुकी थी कि राम जन्मभूमि स्थल पर प्रभु राम बाल रूप में प्रकट हो गए हैं। विवादित बाबरी मस्जिद के बीच के गुंबद के नीचे बाल रूप में रामलला की प्रतिमा को स्थापित कर भय प्रकट कृपाला दीन दयाला की आरती गूंज रही थी। सुबह तक वहाँ पाँच हज़ार से ज़्यादा साधुओं और राम भक्तों की भीड़ जमा होकर खुशियाँ मना रही थी। सुबह जब इस घटना की सूचना पुलिस और जिला प्रशासन को मिली तो अधिकारी हतप्रभ थे और वहाँ की भीड़ को हटाकर रामलला की मूर्ति को हटाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे थे। जब से रामलला विवादित दो दशमलव सतहत्तर एकड़ ज़मीन के बीच के हिस्से में विराजमान हुए, तब से उन्हें कानूनी लड़ाई में हटाया नहीं गया। हालाँकि अयोध्या कोतवाली में तैनात दरोगा ने 50-60 लोगों के खिलाफ केस भी दर्ज किया, जिसमें उन पर विवादित मस्जिद का ताला तोड़कर और चार दीवारी कूदकर गुंबद के नीचे मूर्ति रखने का आरोप लगाया गया। उस समय केंद्र की सरकार में पंडित जवाहरलाल नेहरू पीएम थे और प्रदेश में गोविंद बल्लभ पंत थे सीएम। दोनों सरकारों ने फैजाबाद के डीएम के के नैयर को मूर्ति को हटवाकर पहले की स्थिति बरकरार करने का लिखित आदेश भी दिया, लेकिन डीएम ऐसा करने को तैयार नहीं हुए। डीएम नैयर ने तर्क दिया कि धार्मिक विधि से मूर्ति को वहाँ से हटाने के लिए कोई पुजारी तैयार नहीं और ऐसा करने पर फैजाबाद में लॉ एंड ऑर्डर को संभालना मुश्किल होगा। डीएम ने यह भी सुझाव दिया कि मामले को कोर्ट के हवाले सुलझने दिया जाए। वहाँ के हालात को बनाए रखने के लिए गुंबद के बाहर ताला लगाकर विवादित ढांचे को कुर्क कर दिया गया। साथ ही एक रिसीवर बैठाकर पूजा व्यवस्था आदि की ज़िम्मेदारी भी उसे सौंप दी गई। अष्ट धातु के सात आठ इंच के रामलला तब से अपने गर्भस्थल पर लंबे संघर्ष के दौरान भी विराजमान रहे, जबकि उनको वहाँ से हटाने के लिए फैजाबाद के सिविल कोर्ट से लेकर हाई तक उसी स्थान पर छोटी दीवारें खड़ी कर उन्हें फिर उसी स्थल पर स्थापित कर नया अस्थायी मंदिर बना दिया गया।
इस बीच रामलला की तरफ से विहिप नेता देवकी नंदन अग्रवाल ने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर उनके सखा के रूप में कानूनी लड़ाई लड़ने की पेशकश की। बाद में रामलला के सखा की हैसियत से विश्व हिंदू परिषद के नेता त्रिलोकीनाथ पांडे ने सुप्रीम कोर्ट तक कानूनी लड़ाई में पैरोकारी की। रामलला के बारे में जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि 22 जनवरी 2024 को जब भव्य राम मंदिर में इक्यावन इंच के बने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे तो प्राचीन रामलला के विग्रह की भी स्थापना गर्भगृह में की जाएगी। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी डॉक्टर अनिल मिश्र बताते हैं कि वर्ष 2002 में रामलला विराजमान, निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड तीनों की दावेदारी की अपील पर हाई कोर्ट इलाहाबाद का फैसला आया, जिसमें तीनों दावेदारों को दो दशमलव सतहत्तर एकड़ विवादित जमीन बराबर हिस्सों में बांटने का आदेश दिया गया। बीच के हिस्से को जहां रामलला विराजमान स्थापित थे, उसे कोर्ट ने मंदिर माना। डॉक्टर मिश्र कहते हैं, ये फैसला मंदिर के पक्षकारों को रास नहीं आया, क्योंकि पूरा विवादित स्थल राम जन्मभूमि मंदिर का ही हिस्सा था। सुप्रीम कोर्ट में इसी पक्ष को लेकर याचिका दायर की गई, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने 40 दिन रोजाना सुनवाई कर 9 नवंबर 2019 को ऐतिहासिक फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने विवादित स्थल पर रामलला विराजमान के स्वामित्व को माना, साथ ही खारिज कर दिया सुन्नी वक्फ बोर्ड और निर्मोही अखाड़ा के दावों को। उसी के बाद टाट के मंदिर से रामलला को मुक्ति मिली और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने टाट के मंदिर से अपने हाथों में ले जाकर उन्हें 22 मार्च 2020 को फाइबर के खूबसूरत अस्थायी मंदिर में स्थापित कर दिया। ये कहानी थी रामलला की, अपने जन्मस्थान के स्वामित्व की लड़ाई की, जिन्हें अब भव्य राम मंदिर के उसी गर्भस्थल पर स्थापित करने की तैयारी चल रही है, जहां वे 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को साधुओं के एक गुट के द्वारा स्थापित कर दिए गए थे। भव्य राम मंदिर में रामलला के मूल विग्रह के साथ एक और रामलला के विग्रह को स्थापित करने की तैयारी है। इसके क्या कारण है? इसके जवाब में मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टी और विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय उपाध्यक्ष कामेश्वर चौपाल बताते हैं, वास्तव में रामलला का विग्रह बहुत छोटा है और 12 फुट के गर्भगृह में दरवाजे से 30 फुट की दूरी से श्रद्धालुओं को दर्शन करने की व्यवस्था रहेगी। ऐसे में श्रद्धालु रामलला को ठीक से एक पलक देख भी नहीं पाएंगे। मंदिर के सदस्यों ने इसी दिक्कत को दूर करने के लिए इक्यावन इंच की बाल रूप की प्रतिमा का निर्माण करवाने का निर्णय किया, जिसे देश के जाने माने तीन मूर्तिकार तैयार कर रहे हैं। इनमें से दो विग्रह श्याम रंग के पत्थरों से तराशे जा रहे हैं, जबकि एक संगमरमर के पत्थर से। रामलला की निर्माणाधीन प्रतिमा की ऊंचाई इक्यावन इंच रखने की क्या कोई खास वजह है? इसके बारे में मंदिर ट्रस्ट के दूसरे सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्र बताते हैं, चूंकि रामलला के बाल रूप में मोहक छवि को दिखाना है, इसलिए विग्रह को बहुत बड़ा ना बनवाकर पाँच साल के बच्चे की लंबाई को चुना गया है। दूसरा प्रमुख कारण है रामनवमी के दिन राम जन्म के समय विग्रह के ललाट पर मंदिर के शिखर से सूर्य की किरणों से प्रकाशित करना। इसकी लंबाई को लेकर खगोलीय विज्ञानियों और आईआईटी के इंजीनियरों की सलाह लेकर ही निर्णय किया गया। डॉक्टर मिश्र बताते हैं कि कर्नाटक के प्रसिद्ध मूर्तिकार डॉक्टर गणेश भट्ट और यहीं के दूसरे मूर्तिकार अरुण योगीराज श्याम रंग के पत्थरों से रामलला के विग्रह बना रहे हैं। वहीं राजस्थान के जयपुर के नामी मूर्तिकार सत्यनारायण पांडे संगमरमर पत्थर से मूर्ति का निर्माण कर रहे हैं। ये तीनों विग्रह लगभग तराशे जा चुके हैं। अब फिनिशिंग का काम चल रहा है। ऐसे में सवाल उठता है कि किस रंग के रामलला का विग्रह भव्य राम मंदिर के गर्भगृह में शोभायमान होगा। इसके बारे में मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टी कामेश्वर चौपाल बताते हैं, प्रभु राम और श्री कृष्ण श्याम रंग के माने जाते हैं। श्याम रंग के पत्थर की लाइफ संगमरमर से दस गुना ज्यादा होती है। वहीं संगमरमर के विग्रहों का चलन अयोध्या के मंदिरों में ज्यादा है, इसलिए दोनों तरह के पत्थरों से रामलला की प्रतिमाएं तैयार करवाई जा रही हैं। सवाल यहाँ रंग का नहीं है, तीनों में कौन सी प्रतिमा ज्यादा आकर्षक, मोहक और लुभावनी दिखेगी, इसके आधार पर रामलला के विग्रह का चयन राम मंदिर के धार्मिक कार्यों के लिए गठित हाई पावर कमेटी करेगी। आखिर भव्य राम मंदिर में स्थापना के बाद रामलला की दोनों मूर्तियों की पूजा पद्धति आदि में अंतर क्या होंगे? इस सवाल का जवाब रामलला मंदिर के प्रधान पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास देते हैं। वे कहते हैं कि जो विग्रह इक्यावन इंच का बनकर तैयार हो रहा है, उसी की प्राण प्रतिष्ठा भव्य राम मंदिर के गर्भगृह में होगी, जबकि प्राचीन और छोटे आकार के रामलला के विग्रह को गर्भगृह में केवल स्थापित कर दिया जाएगा। इक्यावन इंच के विग्रह को अचल रामलला कहेंगे, वे स्थायी तौर पर स्थापित रहेंगे, उन्हें कहीं शिफ्ट नहीं किया जा सकेगा, जबकि पुराने रामलला के विग्रह को चल उत्सव विग्रह कहेंगे। इस चल विग्रह को शोभा यात्रा और अन्य उत्सवों के स्थलों पर ले जाया जा सकेगा। रामलला के दोनों विग्रहों की पूजा गर्भगृह में एक ही रामानंदीय परंपरा और विधा से साथ साथ होगी।